मित्रों नवस्कार मेडी पियार आपका इस यूटूब चैनल में बहुत बहुत साथ करता हूँ फ्रेंस तो आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर कि जो प्री 2006 रिटार्मेंट लेके आए हैं और जो पोस्ट 2006 रिटार्मेंट लेके आए अब देखिये यहाँ पर जो 2006 से पहल है और जो यहाँ पर 2006 से पहले रिटार्मेंट होके आ गए हैं उनके लिए मित्रों यहाँ पर बहुत बड़ा नुक्सान हुआ है और ओपी बन में भी हुआ है देखो पित्रों यहाँ पर आप लोग पूरी टेवल देखिए वीडियो को फैलाईए जिससे कि यहाँ पर सभ चाहि मालूम पड़े और वो हक्की लडाई के लिए सामने आएं तो मित्रों यहाँ पर सबसे पहली जो रेंक है वो हमारी सिपाई की होती है अगर वो 2006 से पहले रिटार्मेंट के आते हैं तो उनको यहाँ पर मित्रों 18807 रुपे का बेसिक पे मिलेगा वहीं पर अगर वो पोस्ट हो जाते हैं तो उन्हें एसीपी टू का लाब मिलेगा और हवल्दार का इसकेल मिलेगा सेलरी का और उनको भईया पेमेंट मिलेगा एकीस जार साथ सो ब्यासी रुपे तो आप लोग अपनी आँखों से देख सकते हो किसमें कितना बड़ा अंतर आ गया साल में कित साल नौकरी करते हैं और पिरी हैं तो उनको पेमेंट मिलेगा यहाँ पर एकीस हजार साथ दो सच जबाली रुपे तो फ्रेंडस यहाँ पर अगर एक केसजार एकसो चौँ लाफ मिल जाता है 20 साल काम कर लेते हैं तो फ्रेंडります उनकी शर्लीर सेलरी बरेगी यहाँ तो उनको पेमेंट मिलेगा यहाँ पर चौवीस जार आट सो पच्चीस रुपे तो फ्रेंट देखे कितना बड़ा अंतर निकल के आ रहा है और फ्रेंट यहाँ पर अगर एसीपी फस्ट का अगर हवल्दार साब है और उन्होंने 26 साल नौकरी करी है तो उनको पेमेंट मिले अगर बहुत बड़ा भीदवाब हुआ है अगर फ्रेंट यहाँ पर हवाल्दार हौनी वल्दाना एक सुवदार है और चौवीश साल काम करके आए हैं और 26 साल काम करके आए हैं तो देखिए उनका पेमेंट में कितना बड़ा अंतर आता है तो उनके पेमेंट में यहाँ पर अंतर आएगा यहां पर मिलना है 23,750 और हीरा यहाँ पर इसा कोई खास आंतर नहीं आया है चोभी साल और चभी साल कोई खास नहीं आया है मित्रों यहाँ पर वीडियो को लाइक hon चैनल सब्सक्राइब जरूर करें मैं आप से अगरी वीडियों फिर मुलूँगा तब तक के लिए जै हिन जै भारत नमस्कार बंदे मात्रम